मिस्टर रिएक्टर जोन ने लिखा कि भाई एलिमिनेशन चेंबर का रिएक्शन कर देना यार प्लीज़ बाबू। <laughs> भाई मेरे को भी करना था। एंड पर्सनली स्पीकिंग इस तरह से रॉयल रंबल का रिएक्शन की वीडियो अभी तक हटी नहीं है। मैं चाहता हूँ कि उसी तरह फिर मैं हर पीएलई यानी कि प्रीमियम लाइव इवेंट का करूँ। और इसलिए मैंने ट्विटर पर ट्वीट डाला कि 69 लाइक्स कर दो तो कर देंगे। भाई उन्होंने सुबह उठ के देखा तो 72 लाइक्स कर भी चुके थे। मैंने कहा भाई बहुत बढ़िया, अब तो एलिमिनेशन चेंबर क्या, अब तो हर पेपर व्यू का ही आएगा। तो yes so champions of the world, मैं हूँ 3dxchetan एंड पता नहीं क्या यार, मतलब cody rhodes का जब से रिटर्न की ये न्यूज़ आई है ना wwe के अंदर, तब से तबाही मच रखी है। मतलब मैं ये सोचता हूँ कि यार ये बंदा क्यों चौड़े हो रहे थे इतने ऑल एलीट wrestling पे। बेचारे cody ने cody cody <laughs> ने इतनी मेहनत करी पिछले 2-3 साल में, उतना नाम नहीं होता था, उतनी पॉपुलैरिटी नहीं होती थी। एंड जब पता चला कि वो वहां से wwe के आ रहे हैं, भाई थंबनेल में cody, भाई सब आर्टिकल्स cody के लिए आ रहे हैं और सुपरस्टार्स ओपन हो रहे हैं कि nikki bella कह रही है कि नहीं मुझे भी कमबैक करना है। एजे स्टाइल्स से पूछा कि क्या आप कमबैक करना चाहो, एजे स्टाइल्स aj lee से पूछा गया कि क्या आप करनी चाहोगी कमबैक, तो उन्होंने कहा कि I am not sure. देखो aj lee का तो हम सबको पता है कि वो कमबैक नहीं करने वाली, because यार <laughs> इतने सारे लवर्स बना के चली गई वो wwe के अंदर में, तो अब वो कहाँ जाएगी बताओ। कहीं उनको डॉल्फ जिगलर दिख जाएगा, कहीं से केन आता हुआ दिख जाएगा, कहीं फिर जॉन सीना का रिटर्न हो गया तो वो दिख जाएंगे। ऑल एलीट wrestling में गई तो वहां तो उनका रियल लवर है ही। But I feel like like AJ Lee and Paige, these two superstars ऐसे हैं जो कि इस टाइम पे होने चाहिए जब वुमेन्स का एवोल्यूशन कह लीजिए या फिर वुमेन्स wrestling इन जनरल अपने पीक पोजीशन पर है। Girls like Sasha, Bianca, Becky and Charlotte, Liv Morgan, Naomi, मतलब टैलेंट तो भरपूर है। और ऐसे में अगर आपके पास aj lee और पेज ना हो, जो कि मेरे को लगता है कि अगर मेरे को वुमेन्स wrestling में कहीं से इंटरेस्ट आना शुरू हुआ था वो यही वाला टाइम था थोड़ा, क्योंकि उसके पहले तक तो वही हो रहा था कैली कैली एंड ये सब फालतू के ड्रामे जिसको जिसको बाल पकड़ के बस चिल्लाती रहती थी। तो मेरे हिसाब से AJ Lee and Paige I think should have been in WWE right now. Anyways AJ Lee को इतना वो मत करो, वो भी सीएम पंक की वाइफ है, कहीं पता चला हम इतना कर रहे हैं, बाद में पता चला oh my god she has gone to AEW। Anyways एक बहुत बड़ी लाइक चीज चल रही है, लाइक wwe की अलग किस्से चल रहे हैं, ऑल एलीट wrestling के अलग किस्से चल रहे हैं, बट एक बंदा जो अपने ही किस्से लेके घूम रहा है, his name is Shane McMahon. भाई कोई ठोस सी अपडेट आ नहीं रही, मतलब अभी तो ऐसा लग रहा, मतलब अभी ऐसा कहा जा रहा है, लोग अफवाह फैला रहे हैं कि Shane McMahon you know उनको एक बटालियन बनानी चाहिए और वो शायद से बना भी रहे हैं, जिसमें कि वो जितने भी रिलीज्ड सुपरस्टार्स हैं या कह लीजिए जो wwe से साइंड नहीं है, उनकी एक फौज तैयार कर रहे हैं और वो फिर ऑल एलीट wrestling में लेके जाएंगे। भाई मेरे को लगता है कि अगर ऐसा कुछ हो रहा है ना, ये one of the best thing बन जाएगी इस समय की। मतलब रॉ और स्मैकडाउन का इन्वेजन तो छोड़ो, ये होगा अलग लेवल का इन्वेजन। और ऑल एलीट wrestling में भी छोड़ो, अगर वही बटालियन ये Shane McMahon लेके आते हैं और फिर wwe के अंदर इन्वेड करते हैं, जस्ट इमेजिन यार, मतलब Shane McMahon है, उनके साथ maybe Kurt Angle, maybe Rusev and you know जितने भी सुपरस्टार्स रिलीज हुए हैं, तो ये सारे सुपरस्टार्स Shane McMahon के साथ आ रहे हैं एंड then raw और स्मैकडाउन को इन्वेड कर रहे हैं, एनएक्सटी को इन्वेड कर रहे हैं, भाई सब तबाही मचाए जा रहे हैं। मतलब ए-, एक जो मेन इवेंट माफिया फैक्शन थी ना, कह लीजिए कि आज की जनरेशन की ये मेन इवेंट माफिया बन जाएगी। एंड you know underground से तो Shane McMahon का पुराना नाता है, अरे भूल गए रॉ अंडरग्राउंड। <laughs> तो ऑफकोर्स डब्बा काटो और ओमोस जैसे सुपरस्टार का कांटेक्ट तो हो गई Shane McMahon के पास। एंड मेरे को पर्सनली ऐसा लगता है कि अगर ऐसी चीज फैल चुकी है Shane McMahon के बारे में, then WWE should use this creatively. और अगला जब भी Shane McMahon का नंबर हमें मिले wwe के अंदर देखने को, तो वो कुछ इसी तरीके से हो, specially invasion type. Bro I love invasion things, specially अगर वो थोड़ी ऑर्गेनिक हो। मतलब जब हमने देखा रॉ स्मैकडाउन की, जब दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह से रॉ वर्सेस स्मैकडाउन जो शुरू हुआ है, 16 नहीं था आई थिंक 17 ही था, तो वो पहले एक दो साल तो इन्वेजन में कितना मज़ा आता था क्योंकि तब ऑर्गेनिक लगता था, लेकिन अब तो फेक ही लगने लगा है। ऐसा लगता है कि अब हर साल कोई कैसे कर सकता है ऐसे। लेकिन ये वाला जो चीज़ होगी ना, इसके बहुत रीजंस हो सकते हैं। Shane McMahon वो रीजंस ऑफ कोर्स बताएंगे, अपना रिलेशन बताएंगे विंस मैकमैहन के साथ कैसा है, और फिर शायद बिलीवेबिलिटी भी लगेगी। तो अगर wwe ने इस चीज़ को भी यूज़ नहीं किया ना, then I don't know man वो उन्हें किस चीज़ का यूज़ करना चाहिए फिर, because Shane McMahon invading Vince McMahon's company और even Tony Khan's company just because Vince McMahon ने उन्हें कहा है करने को, is such a masterpiece idea. तो यस ऑफ कोर्स अपने थॉट्स बताना regarding this. What do you think कि Shane McMahon का अगला मूव क्या होगा? पर्सनली स्पीकिंग ऐसा भी हो सकता है कि 10 साल तक Shane McMahon गायब रहे और अचानक से Shane McMahon का थीम सॉन्ग बजे इन अ रैंडम पीएलई। देखा कैसे पीएलई की आदत डाल रहा हूँ बोलने की। कमेंट्स की तरफ बढ़ लेते हैं भाई साहब। Saga Delight Melodies and Head of the Table ने एक साथ लिखा कि I want Kenny Omega in WWE so that Roman can beat the shit out of him. भाई ये कैसी फैंटेसी है। <laughs> मतलब we know that is going to happen but come on यार, लाइक इतनी जल्दी भी बीट नहीं होगा। मेरे को पता है कि Roman Reigns versus Kenny Omega can be a great WrestleMania match, जैसे कि ट्रिपल एच वर्सेस स्टिंग का देखने को मिला था, और मेरे को लगता है कि उस एज में ही जाके देखने को मिलेगा। अगर रोमन रेंस डिसाइड करते हैं कि वो हाँ wrestling के अंदर ही रहेंगे, केनी ओमेगा भी ऐसा ही करते हैं, then mark my words WrestleMania में एक दिन ऐसा मैच आएगा जब दोनों लोग बूढ़े हो चुके होंगे और दोनों का हमें रेसलमेनिया मैच देखने को मिल रहा होगा, और उसमें हमें ट्रिपल एच वर्सेस स्टिंग की वाइब्स आ रही होंगी, और जिस तरह से उस मैच में एनडब्ल्यूओ और डीएक्स आई थी, वैसे ही इस मैच में the shield और बुलेट क्लब देखने को मिलेगी। भाई इमेजिन करो अगर ऐसा ही हो गया, ओहो। छोटी मोटी प्रेडिक्शन पे तो हम लेते ही नहीं, हम तो सीधा बड़ी प्रेडिक्शन करते हैं। रोशेश नागराले ने लिखा है कि एलेक्सा का रिटर्न स्पॉइल करके wwe ने हक दिया। <laughs> मतलब वो तो छोड़ो, अलेक्सा को ही डाल के हक दिया उन्होंने मेरे हिसाब से तो। नहीं ठीक है, मेरे हिसाब से अलेक्सा ब्लिस भी स्टार पावर कर ही रही है, क्रिएट कर रही है, but again as you know like Bayley और Asuka should have been in this match, but अगर नहीं है, एलेक्सा ब्लिस को देखने में मज़ा आएगा because काफ़ी टाइम के बाद वो भी रिंग के अंदर रिटर्न कर रही है, एंड पीपल आर होपिंग कि वो नए कैरेक्टर के साथ, नए मतलब जो अभी चल रहा है उससे अलग, यानी कि पुराने वाले कैरेक्टर में ही दोबारा से स्विच करके आए तो शायद ज़्यादा अच्छा होगा। बट ऐसा नहीं होगा, एलिमिनेशन चेंबर में धुआं निकलेगा, पीछे से फींड आ जाएगा, एलेक्सा ब्लिस की हेल्प करेगा और जीत जाएगी ब्लिस। वाइट डेविल ने लिखा कि you forgot Miro the god, hashtag Rusev.
I forgot Miro the God. Looks like All Elite Wrestling also forgot about Miro the God. By the way All Elite Wrestling के डब्ल्यू डब्ल्यू डेब्यूज ज़्यादातर ऐसे नहीं होते कि नए नए खिलौने आते हैं बच्चों के लिए कि पाँच छः महीने तक तो खेलेंगे, फिर वो बोर हो जाएंगे तो फिर उसे फेंक देंगे। आई फील लाइक कि मीरो भी उसी कैटेगरी में आते हैं, बट हाँ Miro can come to W W, I don't think so. Dinu Pal ने लिखा है कि भाई आपकी वीडियो देख के मजा आ जाता। अरे बहुत ही बढ़िया यार, थैंक यू यार, मतलब आपका कमेंट पढ़ के भी मजा आ गया। कोडी वर्सेस कॉर्बिन का ड्रीम मैच, हम्म ये अच्छा है। वैसे देखा जाए तो जो भी आ रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर वो कॉर्बिन से होके गुजर रहा है, और स्मैकडाउन में भी देखा ड्रू मैकिंटायर जैसा बंदा उसको भी कॉर्बिन से होके गुजर रहा है, तो cody rhodes किस खेत की मूली है, तो ऑफकोर्स कोडी को भी यही होना पड़ेगा। And by the way Cody का ऑल एलीट wrestling से जाना बनता था यार, या उस वो बंदा क्या बोलते हैं कभी भी aew की चैंपियनशिप के लिए नहीं लड़ेगा, ऐसी स्टिपुलेशन थी ना उसकी स्टार्टिंग में कि अगर वो ये वाला मैच हार गया तो वो कभी भी ए aew चैंपियनशिप के लिए नहीं लड़ेगा। तो बस फिर क्यों रहना है उधर जहाँ वर्ल्ड चैंपियन ही ना बन पाओ, आ जाओ इधर। रोशेश नागराले का, अरे भाई की वीडियो में दो दो क्वेश्चन। क्राउड मॉक्सली की एंट्री के समय वाइल्ड थिंग चिल्लाती है या मॉक्सली? भाई ये ऐसा सॉन्ग है जो कि मेरे हिसाब से दोनों पे फिट बैठता है। अगर वाइल्ड थिंग बोल रही है तो ठीक है भाई सॉन्ग को फॉलो कर रहा है, अगर मॉक्सली बोल रही है तो ठीक है भाई सुपरस्टार को फॉलो कर रही है। तो मेरे को तो पर्सनली मॉक्सली लगता था, जब मैंने गाना सुना मेरे को पता चला ओ ये तो वाइल्ड थिंग है। ऋतिक मसाने ने लिखा कि भाई अगर एलिमिनेशन चेंबर में रैंडी ने रिडल पर अटैक करके उसका स्पॉट छीन लिया तो जस्ट लाइक एज, ऐसा नहीं होने वाला भाई। आप लोग रैंडी ओटन को कुछ ज़्यादा ही एस्टिमेट कर रहे हो। <laughs> एक तो होता है ना अंडर एस्टिमेट कर रहे हो, एक होता है एस्टिमेट। आप इतना भी एस्टिमेट मत करो बेचारे को। बट देखा जाए तो आइडिया अच्छा है, लेकिन लेकिन नहीं यार रिडल के साथ बुरा मत करो प्लीज़। अभी रिडल ने इतना कॉमेडी स्पॉट दिया हमें, मैं नहीं चाहता कि उसके साथ इतना गंदा हो। एंड इस कमेंट्स में लिख कर बताओ अपने thoughts on Shane McMahon stuff, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।
wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टर्म था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।